तो फाइनली लग गया है ये मेरा बटर paneer, और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बटर paneer. और साथ में मैंने लिए हैं ये बटर लगे हुए फुलके हैं, साथ में कुछ पापड़ है।
इस मज़ेदार से बटर paneer को बनाने के लिए सबसे पहले हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने कुछ टमाटर लिए हैं, प्याज लिया है, काजू लिया है, लाल मिर्च ली है, अदरक लिया है, लहसुन लिया है और इसमें दालचीनी का एक टुकड़ा है और थोड़ी सी मैंने इसमें जावित्री और साथ में कुछ काली मिर्च ली है। इनको अच्छे से बॉईल कर लिया है। एक बार ये अच्छे से बॉईल हो जाए तो उसके बाद हम अपने जार में, जो हमारा मिक्सचर जार है, उस मिक्सचर जार में हम ये सारी चीज़ें जो हैं डाल के अच्छे से पीस लेंगे। आप इसको अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा। मेरे पास थोड़ा टाइम कम था इसलिए मैं इसको ज़्यादा ठंडा नहीं कर पाया हूँ। आप इसको ठंडा कर लीजिएगा अच्छे से और उसके बाद जो है इसको अच्छे से ग्राइंड कर लीजिएगा। मैंने सारी चीज़ें जो हैं अपना जो भी मेरे मसाले हैं वो सारे मैंने इस कंटेनर में डाल लिए हैं और मैं इसको जो है अच्छे से ग्राइंड कर लेता हूँ। अच्छे से इसका एक पेस्ट बना लूँगा। जब तक ये पेस्ट बनता है तब तक मैं पैन लेता हूँ अपना और उस पैन में मैंने जो है थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल ले लिया है। आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल जो है यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये इसलिए यूज़ किया ताकि इसमें जो है बटर मेरा जले ना। मैंने यहाँ पे अमूल का बटर ले लिया, एक टिक्की जो है बटर की, और इसमें थोड़ा सा मैंने देसी घी ले लिया। इसी का जो टेस्ट है वो आपके बटर paneer में आएगा। रिफाइंड ऑयल मैंने इसलिए यूज़ किया ताकि हमारा जो बटर है वो जले ना। जैसे ही एक बार हमारा ऑयल गर्म हो जाए इसमें थोड़ा सा हम जो है वो ज़ीरा ऐड करेंगे और ज़ीरा जो है वो जब हमारा हल्का सा जो है फ्राई होने लगे उस स्टेज पे हम क्या करेंगे, जो हमारा जो पेस्ट था, जो हमारी ग्रेवी का पेस्ट था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और जो ग्रेवी है उसको इस बटर में हम अच्छे से पकाएंगे। तब तक पकाएंगे जब तक इसमें जो है वो एक बॉईल ना आ जाए। तो इसको बिल्कुल अच्छे से पकाना है, ग्रेवी ही आपको जो है अच्छे से पकानी है तो इसमें इसका जो है टेस्ट आ जाएगा। तो इसको जो है अच्छे से हम पकाएंगे, एक बॉईल आने तक हम इसमें इसको जो है वो पकाएंगे। यहाँ पे देखिए हमारा एक बॉईल आ गया, आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसमें जो है हल्का हल्का बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। जैसे ही इसमें एक बॉईल आ जाए उस स्टेज पे आप इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करनी है आपको, हाफ टेबल स्पून के करीब में। यहाँ पे हमने 1 टेबल स्पून के करीब में धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। सिर्फ आपको ये दो चीज़ें इसमें ऐड करनी है और बाकी चीज़ें आपने जो ग्रेवी का पेस्ट बनाया था उसमें सारी चीज़ें हैं आपकी। और इसी स्टेज पे आप इसमें थोड़ा सा गरम मसाला जो है वो ऐड कर दिएगा। आप चाहें तो थोड़ा सा मीट मसाला भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो है थोड़ा सा गरम मसाला यूज़ किया है।
इसको भी आपको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, इसकी हल्की सी खुशबू आनी चाहिए बस इतना। अब जो है आप इसको अच्छे से पकने दीजिए और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक भी ऐड कर दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि बटर में भी नमक होता है। अब इसमें जो है उसी वक्त मैंने इसमें करीब 2 चम्मच के करीब में कसूरी मेथी ऐड कर दी है। कसूरी मेथी जो है इस बटर paneer की जान है, इसको आप बिल्कुल स्किप मत करिएगा, इसको डालना मैंडेटरी है, ज़रूरी है। और इन सब चीज़ों को मिला के अच्छे से हम इसको क्या करेंगे, अब पकने देंगे। अब जो है ये हमारी जो ग्रेवी है धीरे धीरे पकती रहेगी। धीमी आंच पे आपको उसको पकाना है। जितनी ग्रेवी अच्छे से पकेगी टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। ये ग्रेवी देखिए मेरी पक गई है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसमें दूध ऐड कर रहा हूँ। दूध में मैंने थोड़ी सी मलाई भी ऐड की है। मलाई से एक क्रीमी टेस्ट आएगा। तो दूध करीब मैंने जो है वो 100 ml के करीब में मैं इसमें दूध यूज़ कर रहा हूँ। पानी से अच्छा है आप इसमें दूध डालिए, आप पानी भी डाल सकते हैं वैसे। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। खुशबू जो है वो बहुत ज़बरदस्त आनी स्टार्ट हो गई है। अब थोड़ी देर हम इसको क्या करेंगे, ढक के जो है उसको पकने देंगे ग्रेवी को। अब जो है ग्रेवी हमारी थोड़ी देर बाद हम चेक कर रहे हैं। देखिए ग्रेवी में इस तरह के बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, अपने paneer को इसमें ऐड कर देंगे। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो paneer है उसको फ्राई नहीं करना है, क्योंकि जो बटर paneer होता है उसमें paneer को कच्चा ही ऐड किया जाता है। तो हमने paneer के छोटे छोटे पीस कर लिए और उस paneer को हम जो है इस ग्रेवी में ऐड कर रहे हैं। आपको paneer के जो पीसेस हैं उसको बिल्कुल फ्राई नहीं करना है। अगर आप फ्राई करेंगे तो वो टेस्ट जो है बटर paneer का इसमें नहीं आएगा। अब इन सारे paneer को हम अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे और ग्रेवी के साथ ही जो है इसको पकने देंगे। तो हमने paneer अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसको कवर करके पका रहे हैं। कवर करने के बाद कुछ देर बाद देखिए कुछ इस तरह की कंडीशन जो है वो इसकी आ जाएगी। बहुत धीमी आंच पे ही आपको पकाना है, ज़्यादा तेज़ आंच पे इसको पकाएंगे तो ग्रेवी जो है वो जल जाएगी और टेस्ट नहीं आएगा। यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ मलाई। मैंने फ्रेश मलाई यूज़ की है। आप चाहें तो जो बाज़ार में क्रीम आती है आप उस क्रीम को भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें फ्रेश मलाई, जो दूध की मलाई होती है, वो मैंने इसमें ऐड की है। ये करीब करीब 3 चम्मच के करीब में मैंने इसमें मलाई यूज़ की है। इस मलाई को ऐड करने के बाद इसको भी अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। गैस की जो आपकी फ्लेम है वो लो पे होनी चाहिए, उसको तेज़ मत करिएगा आप। अब इसको जो है धीरे धीरे इस मलाई के साथ और बाकी सारी चीज़ों के साथ पकने देंगे। हम ढक के इसको अच्छे से पकाएंगे। और अब जो है कुछ देर के बाद हम इसको चेक करेंगे कि जो है हमारा जो paneer है वो किस तरह से तैयार है। देखिए यहाँ पे साइड में जो है paneer ने ऑयल छोड़ दिया है, इसका मतलब जो है हमारी ग्रेवी अब काफ़ी हद तक जो है वो रेडी हो गई है। अब इस स्टेज पे जब आपकी ग्रेवी हल्का हल्का जो ऑयल है वो सेपरेट हो जाए आपकी ग्रेवी में से, हम क्या करेंगे, अपने एक कोयले का छोटा सा टुकड़ा लेंगे। उस कोयले के टुकड़े को हम जो है थोड़ी देर जो है गर्म कर लेंगे, उसको थोड़ी देर जला लेंगे। इससे क्या होगा, एक स्मोकी फ्लेवर आएगा, इससे जो है एक रेस्टोरेंट वाला जो है वो इसमें टेस्ट आएगा। और यहाँ पे मैंने जो है ये जो paneer जो है वो देखिए मेरा बिल्कुल तैयार हो चुका है। यहाँ पे मैंने इसको एक कटोरी में इस फ्लेम को रखा है, इस पर थोड़ा सा मैंने देसी घी डाल दिया है। इससे क्या होगा कि एक अच्छा सा टेस्ट, स्मोकी फ्लेवर जो है वो इसके अंदर आएगा, बहुत ही मज़े का टेस्ट इसके अंदर आएगा। इसको ढक देंगे थोड़ी देर के लिए और देखिए किस तरह से जो धुआं है, जो स्मोक है वो paneer में फैल गया है चारों तरफ। खुशबू भाई साहब लाजवाब आ रही है। और ये इसको डिश आउट कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये जो मज़ेदार सा paneer है वो कैसा तैयार हुआ है। खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है, बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है। इस तरह से आप बटर paneer बनाइएगा, यकीन मानिए आपको मज़ा आ जाएगा। आप रेस्टोरेंट का बटर paneer खाना बिल्कुल भूल जाएंगे। और ये तैयार हो चुका है हमारा बटर paneer बिल्कुल पूरी तरीके से। इसको गार्निश कर लेंगे। गार्निश करने के लिए मैं जो है इसके ऊपर थोड़ी सी क्रीम डालूंगा और थोड़ा सा बटर इसमें ऐड करूंगा। तो ये मैंने जो बटर था वो ले लिया है और बटर डालने के बाद मैं जो है इसके ऊपर थोड़ी सी मलाई भी डालूंगा, जिससे जो है ये अच्छा भी लगेगा देखने में और खाने में जो है वो टेस्टी भी लगेगा। तो ये जो रेसिपी है ये आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। इसको टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि इसका जो टेस्ट है वो कैसा है।
तो फाइनली लग गया है ये मेरा बटर paneer, और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बटर paneer. और साथ में मैंने लिए हैं ये बटर लगे हुए फुलके हैं, साथ में कुछ पापड़ है। इसको ट्राई करते हैं, इसको टेस्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है। ट्राई करेंगे इसको रोटी के साथ और बताएंगे इसका टेस्ट कैसा है। खुशबू ज़बरदस्त आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़बरदस्त भाई, पूरे पैसे वसूल हैं, टेस्ट ज़बरदस्त है। साथ में पापड़।
आपको मेरी बटर paneer की रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलूंगा मैं आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। बहुत सारी दुआओं के साथ अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।